एक तो बारिश का मौसम है और इस समय ना बहुत तला हुआ चीज़ खाने का मन करता है। कुछ फ्राइड चीज़ शाम में मिल जाता है तो बहुत ही मज़ा आता है। आज घर में सबको कुछ फ्राइड चीज़ खाने का मन हो रहा था तो मैंने सोचा क्यों ना ऐसे गर्मा गर्म और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बनाने में बिल्कुल सिंपल सा कुछ बनाया जाए। तो सबसे पहले मैंने इधर बेसन ले लिया। एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा बेसन है और बेसन में मैंने ऐड किया है मीठा सोडा, नमक, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। और कुछ हमें मिलाने का ज़रूरत नहीं है। तो अच्छे से पहले मिक्स करना है। अब क्या हुआ, क्या है ना, इसमें डालेंगे पानी। एक ही बार में सारा पानी हमें ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है और अच्छे से मिक्स करना है। बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि इसके अंदर कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। एक साथ सारा पानी डाल देंगे ना तो इसमें लम्स बन जाएंगे, तो इसीलिए हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है और इसका एक घोल जैसा बना लेना है। और घोल को हल्का सा पतला रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं कि इसके अंदर ना एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी हो और ये कोई भी चीज़ के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। ऐसे ही हमें घोल बनाना है। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं बनाएंगे तो ये बिल्कुल टाइट सा हो जाएगा। आप देख के समझ सकते हैं इसका कंसिस्टेंसी एकदम पानी जैसा पतला भी नहीं और एकदम गाढ़ा भी नहीं। तो इधर मैंने ले लिया है एक बड़े साइज़ के प्याज। तो पूरा प्याज का हमें यूज़ नहीं, अम, करना है, आधा ही प्याज हम यूज़ करेंगे। मेरे पास बड़े साइज़ की प्याज था तो मैंने एक बड़ा साइज़ का प्याज से आधा प्याज मैंने यूज़ किया है। तो देखिए मैं इसको ना एकदम फाइन सा चॉप्ड कर रही हूँ और आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप उसी हिसाब से ज़्यादा प्याज यूज़ कर सकते हैं, पर ये रेसिपी में ना बहुत ज़्यादा प्याज का यूज़ नहीं होता है। तो देखिए आधा जो प्याज है उसको मैंने साइड करके रख दिया है। अब लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में हमको चाहिए तो इसीलिए ना 12 से 15, अ, कलियाँ लहसुन मैंने छील लिया है। अब चलिए इसे कूट लेंगे। तो अदरक और लहसुन को ना ऐसे कूट लेंगे। तो आप चाहे तो पेस्ट भी बना सकते हैं। कोई भी चॉप या समोसा आइटम होना उसमें कूट के अगर डाला जाता है तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसीलिए मैंने अदरक और लहसुन को ना अच्छे से कूट लिया है। ए, इससे क्या होता है ना, इसमें एक दरदरा सा पन रहता है, इससे टेस्ट ज़्यादा आता है। तो कढ़ाई में मैंने ऐड किया है सरसों तेल, बस थोड़ा सा जीरा मैंने ऐड किया है और इसके आ, बाद इसमें ऐड किया है मैंने चॉप्ड किया हुआ प्याज। जो आधा प्याज मैंने चॉप्ड किया है ना उसी को ही अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। तो फ्लेम को मैंने रखा है मीडियम, मीडियम फ्लेम में ना इसे बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो मूंगफली <laughs> मैं पहले ऐड करना भूल गई थी, आप प्लीज़ मूंगफली को ना पहले ही फ्राई कर लीजिएगा।
प्याज ऑलरेडी मैं ऑयल में डाल दी थी तो मुझे याद आया कि मूंगफली भी इसमें ऐड करना है, तो इसीलिए मूंगफली को मैंने क्या किया है ना, प्याज के साथ ही ऐड कर दिया और अच्छे से भून लेंगे तो एक साथ भून जाएंगे। तो आप प्लीज़ पहले इसे भून लीजिएगा। तो इसी के साथ मैंने हरी मिर्च ऐड किया, तो अच्छे से फ्राई करना है। अब इसमें ऐड करना है लाल मिर्च पाउडर। इधर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का ऐड किया है कि हल्का सा कलर आए, और इसी के साथ हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और धनिया पाउडर। जीरा पाउडर आधा चम्मच मैंने ऐड किया है और धनिया पाउडर ना एक चम्मच बराबर मैंने ऐड किया है। हल्का सा मसाला को पका लेना है। उसके बाद हमें अदरक और लहसुन का जो कूट के रखी थी ना उसे ऐड करना है, क्योंकि अदरक और लहसुन को ना बहुत अच्छे से हमें भूनना नहीं है, बस हल्का फुल्का मिक्स करना है और उसके बाद ही इसमें ऐड कर लेना है आलू, उबले हुए आलू। इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। पूरी तरह से पका देंगे ना तो इसका जो स्मेल है वो भाग जाएगा, तो इसीलिए हल्का सा कच्चापन इसमें रखना है, तब ना ये जो आलू चॉप मैं बनाने जा रही हूँ ना उसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब आलू को ऐड करने के बाद इसमें ऐड किया है मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। फ्लेम को मीडियम ही रखा है और आलू को बहुत अच्छे से भून लेना है मसाला के साथ, तब आलू में टेस्ट बहुत बढ़िया सा आता है। तो देखिए मैंने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक बार नमक चलिए चेक कर लेती हूँ कि ठीक हुआ है कि नहीं। तो एकदम परफेक्ट बना है, अच्छा लग रहा है इसका टेस्ट। और अब सबसे लास्ट में थोड़ा सा धनिया पत्ती इसमें ऐड करना है, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ऐसा करके जो आलू चॉप का जो स्टफिंग है ना अंदर का, तो वो ऐसे बनाएंगे ना तो सही में बहुत अच्छा टेस्ट होता है। तो और ज़रूर से ये अदरक और लहसुन को ना हल्का सा कच्चा पनीर रखिएगा, उससे आलू चॉप या समोसा का जो फीलिंग है ना वो सच में बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो आ, ये ऐसे हम एक फ्लैट वाला शेप दे दे रहे हैं, आप चाहे तो राउंड शेप भी दे सकते हैं, पर आलू चॉप ना हमेशा क्या होते हैं फ्लैट टाइप के ही होते हैं। तो इसीलिए हमें आलू चॉप बनाना है तो शेप बिल्कुल ऐसे ही बनाना है। तो ये आलू चॉप आप मूरी के साथ खा सकते हैं, मूरी मतलब मुरमुरे के साथ खा सकते हैं, सही में खाने में बहुत अच्छा लगता है। और उसके साथ हरी मिर्च ले लीजिएगा तो मज़ा ही आ जाएगा। पर आज मैं मूरी से भी कुछ खाऊंगी और एक ब्रेड के साथ भी एक खाने का तरीका आपको बताऊंगी, ऐसे भी आप खा सकते हैं तो सही में बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए अब इसे क्या करूँगी ना, बेसन में ऐसे डीप करना है और बेसन में अच्छे से कोट करने के बाद ना इसे गर्मा गर्म ऑयल में हमें छोड़ना है। आप चाहे तो कढ़ाई भर के भी ऑयल ले सकते हैं। मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया है, इतना ऑयल लिया है कि एक साथ तीन चार फ्राई हो जाए।
और ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है, ये नहीं कि मीडियम हॉट ऑयल में ऐड करना है। Aloo Chop हमें बहुत अच्छे से ऑयल को गर्म करके ही ऐड करना है और फ्लेम को रखना है मीडियम। मीडियम फ्लेम में ना इसे अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर अच्छे से ना आ जाए। एक तरफ अच्छे से हल्का ब्राउन कलर आने देंगे, इसके बाद ही हम इसे पलटेंगे। तो देखिए इसको पलट देना है। तो हल्का ब्राउन कलर आ चुका है, पर और थोड़ा सा ब्राउन कलर आने देते हैं। अलट पलट के बहुत ही अच्छे से हमें इसे फ्राई करना है। आज गलती से इसे स्टील वाला कढ़ाई में मैं फ्राई कर रही हूँ। इससे क्या होते हैं ना, ज़्यादा ऑयल नहीं लेने से थोड़ा चिपक चिपकते हैं। तो अच्छा है कि आप लोहे वाला कढ़ाई यूज़ कीजिए तो ज़्यादा बेटर है, उससे ना ये चिपकेंगे नहीं। तो हमेशा क्या होता है ना, मैं लोहे वाला कढ़ाई यूज़ करती हूँ। आज मुझे मन हुआ कि स्टील वाले कढ़ाई में एक बार फ्राई करती हूँ, तो बिल्कुल मत फ्राई कीजिएगा, इससे ये बहुत ज़्यादा चिपक रहे हैं, मुझे बहुत परेशानी हो रहा है। ऐसे Aloo Chop तो फटाफट से बन जाते हैं, लोहे वाला कढ़ाई हो या एल्यूमिनियम की कढ़ाई हो तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर स्टील के कढ़ाई में फ्राई कर रहे हैं ना, तो एक काम कीजिएगा, इसे अच्छे से पहले ऑयल को गरम कर लीजिएगा, उसके बाद फ्लेम को रखिएगा लो। लो फ्लेम में धीरे धीरे इसे तलेंगे ना तो ये हल्का चिपकेंगे नहीं। पर मुझे <laughs> मतलब मेरे हाथ में उतना ज़्यादा टाइम नहीं था कि एकदम लो फ्लेम में धीरे धीरे इसे फ्राई किया जाए, तो नहीं तो रात हो जाएगा, ये नाश्ता के बदले में ना डिनर हो जाएगा। तो इसीलिए मैं झटपट से इसे फ्राई कर रही हूँ। तो थोड़ा तो परेशानी हो रहा है, पर फिर भी मैं कर ले रही हूँ। तो आप लोहे वाला कढ़ाई यूज़ करना। तो चलिए देखिए बहुत सारा धीरे धीरे फ्राई कर रही हूँ, तो एक साथ फ्राई करके आपको लास्ट में दिखाऊंगी। तो देखिए बहुत बढ़िया बन रहा है और बहुत कुरकुरे भी बन रहे हैं। इसमें जो मैंने मीठा सोडा ऐड किया है वो ज़रूर से ऐड कीजिएगा, इससे ये Aloo Chop ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। इसी के साथ मैंने कुछ हरी मिर्चें भी फ्राई कर लिया है। आ, हरी मिर्चें फ्राई कर लीजिएगा तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। इसके ऊपर हल्का सा नमक आप छिड़क सकते हैं अगर आप अलग से नमक खाना पसंद करते हैं तो। तो आवाज़ सुन के आप समझ सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हुए हैं। तो ऐसे क्रिस्पी Aloo Chop खाने में सच में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए बहुत क्रिस्पी हुए हैं, आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं और नहीं तो ना ऐसे ब्रेड में ऐसे सजा के भी खा सकते हैं। तो चलिए आज आपको एक दूसरा तरीका बताती हूँ। ऐसे तो आप मूरी के साथ मतलब मुरमुरे के साथ खा सकते हैं। ऐसे ब्रेड के ऊपर खीरा, टमाटर और प्याज आप सजा सकते हैं। इसके ऊपर आप चाहे तो कोई भी चटनी भी लगा सकते हैं, पर मैं मेरे पास आज कोई भी चटनी अवेलेबल नहीं है। आ, सॉस मत डालिएगा तो टेस्ट मज़ा नहीं आएगा। Aloo Chop के साथ चटनी जाता है पर सॉस उतना अच्छा नहीं लगेगा।
तो इसके ऊपर रखना है ऐसे आलू चॉप एक और एक हरी मिर्ची रख लीजिएगा और इसको ऐसे बंद कर दीजिएगा। तो ऐसे पकड़ के खाइएगा तो ना सही में बहुत टेस्टी लगता है, कुछ अलग लगता है पर बहुत टेस्टी लगता है। ऐसे दो तीन खाएंगे ना तो आपका पेट पूरा भर जाएगा। तो नाश्ते के बदले में नहीं, ये डिनर सा भी हो जाएगा। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा यमी बना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। अगर रेसिपी थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा दोस्तों, भूलिएगा नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, आज के लिए इतना ही, बाय बाय।